क्यूं बने है ना ये छोले बहुत ही डिलिशियस और इनका कलर भी कितना खिल के आया है इनको आप पूरी प्रांथा या रोटी के साथ खा सकते हैं और ये इतने चटपटे बने हैं कि इनको as a snacks आप चाट बना गर भी खा सकते हैं हेए फूडीज वेलकम टू आश्रिमास किचन आज हम बनाने जा रहे हैं छोले अब आप सोचेंगे कि छोले तो बहुत तरीके के बनते हैं पंजाबी छोले, अम्रिसरी छोले, कुल्चा छोले हम बनाने जा रहे हैं कड़ाई छोले ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है और छटपट बनके तयार हो जाती है चलो बनाते हैं कड़ाई छोले एन हाँ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुद मत भूलें आप लोगों की सपोर्ट से ही मुझे और भी इंटरस्टिंग वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती है एन साथ में जो घंटी का बटन होता है उसको भी जरूर दबाना ताकि मेरी सभी न्यू वीडियो की अपलोट की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए तो कड़ाई चोले बनाने के लिए मैंने लिये हैं 200 ग्राम चोले और इन्हें 7-8 घंटे पानी में भीगो के रखा जिससे ये थोड़े से नरम हो गए हैं और फूल गए हैं अगर आपको चोले बनाने हैं तो भेतर रहता है कि आप इनको रात में ही भीगो दे इनको बम बॉयल करेंगे उसके लिए मैंने इनको कुकर में डाल लिया है और उसमें आड करेंगे हम 1 कप पानी और उबलते टाइम छोलो में अच्छा टेस्ट आ जाए उसके लिए डालेंगे हम 1 टीस्पून नमक अब यहां पर काफी लोग छोलो में रंग लाने के लिए उबलते टाइम चाय पती डाल लेते हैं मैं यहां कुछ अलग करूँगी जो रंग तो लाएगा ही वो बहुत ही हेल्दी भी है यह आपको थोड़ी देर में बता लग जाएगा कि हम क्या डालेंगे अब हम कुकर को बंद कर देंगे और इसमें 4-5 सीटी आने का वेट करेंगे अगर आपको छोले बनाने हैं पर आपने इने रात में नहीं भीगोया तो आप इस टाइम पर 1 फोथ टी स्पून बेकिंग सोडर डाल ले उससे आपके छोले बहुत ही नरम हो जाएगे 4-5 सीटे आने के बाद गयास ओफ करके स्टीम के ठंडे होने का वेट करेंगे छोले हो गए हमारे बॉयल अब हम त्यार करेंगे इसका मसाला उसके लिए मैं एक पैन में ले रही हूँ 2 टेबल स्पून गी आप चाहें तो ओल भी यूज़ कर सकते हैं जब घी हो जाएगा हमारा गरम तो उसमें डालेंगे 1 टी स्पून क्यूमन सील्स यानि की जीरा यहां मैंने सिरफ दो चम्मज घी लिया है तो आप देखेंगे कि कैसे सिरफ दो चम्मज घी में बनेंगे स्वादिष्ट कढ़ाई छोले गरम तेल में जैसे ही जीरा हमारा पॉप करने लग जाएगा तो हम डालेंगे 1 टी स्पून कारम सीट्स यानि की अजवाईन अजवाईन इसमें आप लोग ज़रूर डालें कढ़ाई छोले में ये नो डाउट अच्छी तो लगती ही हैं इसमें health benefit भी बहुत होते हैं इनको हम spatula से चलाते रहेंगे और हलका सा भून लेंगे अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा कटा हुआ अदरक और 5 हरी मिर्च इसमें मैंने 3 मिर्चो को लंबा लंबा काटा है और 2 को चॉप किया है आपको लगेगा ऐसा क्यों? क्योंकि लंबी लंबी कटी हुई मिर्च देखने में बहुत अच्छी लगती है आप भी जब बनाएं ऐसे ही करना इनको भी हम भून लेंगे, फ्लेम को हम लो मीडियम पर ही रखेंगे और अब हम डालेंगे चॉप्ट अनियन यहां मैंने एक बड़े साइज का प्याज लिया है और उसको मोटा मोटा कट किया है इनको भी हम भून लेंगे एक चीज का ध्यान रखना कि यहां भुनने का मतलब है सिर्फ हलका सा नरम करना इनको पकाना नहीं है तो इनको हम लगादार चलाते रहेंगे जिससे कि यह हर तरफ से अच्छे से भुन जाएगा और इसमें थोड़ा सा क्रंच भी रह जाएगा तो यह हमें करना है बस एक से दो मिनट जैसे ही प्याज हमारे हो जाएंगे हलके नरम हम डाल लेंगे अपने पैन के अंदर बॉयल छोले जो हमने पहले कुकर में बॉयल किये थे मैं आपको पीस के दिखाती हूँ कि यह कितने नरम हो गए हैं यह बिल्कुल पॉफेक्ट बॉयल हो गए हैं इनको भी हम अपने पैन में डाल कर तड़के के साथ मिला लेंगे और अब डालेंगे छोलो में बहतरीन रंग के लिए चौप्ट चुकंदर यह रंग में भरपूर होता है तो हमारे कढ़ाई छोलो में बहुत अच्छा रंग दे देगा उसके बाद 1 टी स्पून सॉल्ट थोड़ा हमने बॉयल के टाइम डाल दिया था एंद थोड़ा अभी इनको अब हम मिला लेंगे जैसे ही छोली गैस पे पकेंगे चुकंदर का छोलो में रंग आ जाएगा कढ़ाई छोली बनाने में बहुत ही सिंपल है अगर आपको अभी विलीव नहीं हो रहा तो पूरी वीडियो देखने के बाद तो पक्का हो जाएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको यह असान लगे या नहीं इनको अब हमने अच्छे से मिला लिया है और अब हम डालेंगे इसमें अपने मसाले सबसे पहले वन टी स्पून रेड चीली पाउडर वन टीबल स्पून धनिया पाउडर वन टी स्पून गरम मसाला बस यह तीन मसाले हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से फिर से मिल दालेंगे धनिया पाउडर की तो अभी से बहुत अच्छी कुछबू आ रही है और अब आखरी में हम डालेंगे एक चमच अमचूर पाउडर अमचूर पाउडर की जगा आप अनारदाना भी डाल सकते हैं और उसके बाद टमाटर यहां मैंने 1.5 टमाटर लिया है जिनको मै इनको भी हम छोलो के साथ मिला लेंगे आ गया ना छोलो में रंग बहुत ही बहतरीन अभी इसमें एक दो चीज़े और डलेंगी जिससे तो आपके मुवें पानी ही आ जाएगा तो अब हम इसको लिट कवर करके बस एक मिनट के लिए पकने देंगे सिरफ एक मिनट जिससे क कि बस मसाले अच्छे से पक जाएंगे और छोलो के साथ रम जाएंगे अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा चौप पनीर और ताजा धनिया पत्ता इनको भी हम मिला लेंगे तो कढ़ाई छोले हमारे बन के तयार हो गए हैं क्यों बन गए ना ये कढ़ाई छोले फटाफट इनको अब रोटी पूरी अपरांटे के साथ सर्फ करें या फिर इसको ऐसे ही खाएं ये वैसे ही पहुत चटपटे और टेस्टी लगते हैं क्यों बने है ना ये लाजवाब मानो अभी खाने को मिल जाएं और एक-एक छोले पे मसाला और रंग क्या खूप चड़ा है कढ़ाई छोले हमारे बन के तयार है इन में से बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है चलो इनको टेस्ट करते हैं कि ये बने कैसे हैं ये कढ़ाई छोले खाके मज़ा आ गया माई हस्बेंट गॉनल लव इट तो आप भी अपनी फैमिली के लिए ये टेस्टी कढ़ाई छोले बनाएं और उनका दिल जीत लें तो जब भी आप इन छोलो को बनाने का ट्राय करें तो अपना experience मेरे साथ जरूर शेयर करें जो लोग मेरे चानल पर नए हैं वो मेरे चानल को प्लीज सब्सक्राइब कर ले आपको कौन से छोले पसंद है? अमरिसरी छोले, पंजाबी छोले, कुल्चा छोले, भटूरे छोले, पिंडी छोले या फिर आजवले कढाई छोले मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके फेवरेट कौन से हैं मिलते है मेरी अगली वीडियो में जिसमें मैं कोई और इंट्रस्टिंग और टेस्टी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी अंटिल थेंट, टेक केर, गुडबाई एंड हापी कुकिंग विद आशिमास केचिन